हेलो फ्रेंड्स, हम जो अभी मध्य प्रदेश का भौतिक विभाजन पूरा कंप्लीट कर चुके हैं, उसके बाद आज हम पर्वत शुरू कर रहे हैं, मध्य प्रदेश के पर्वत। विंध्याचल और सतपुड़ा सबसे दो बड़ी पर्वत श्रृंखला हैं, जिनमें छोटे छोटे पर्वत हैं। हम उनको धीरे धीरे करके पढ़ेंगे और अभी मैं इनको ज़्यादा डिटेल से नहीं कराऊंगा, थोड़े थोड़े बता दूंगा जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशंस हैं। आगे जब हम हर ज़िले की विशिष्ट पढ़ेंगे तब वहाँ पर हम बताएंगे। जैसे भोपाल के बारे में पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि जो विंध्याचल है उसकी छोटी छोटी पांच पहाड़ियों पर भोपाल शहर बना है। इस प्रकार से हम आपको बताएंगे, है ना। खैर, आज सबसे पहला हमारा काम होता है कि एक ज़िले का नाम याद करना। जैसे कि हम भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, श्योपुर, गुना और अशोकनगर और यहाँ पर निवाड़ी लास्ट वीडियो में याद किया था। निवाड़ी के ठीक नीचे है टीकमगढ़। टीकमगढ़ और टीकमगढ़ के बगल में है छतरपुर। छतरपुर में आपको पन्ना नाम की जगह पता, ओ सॉरी, छतरपुर में अभी बक्सवाहा नाम की जगह पता होगी, जहाँ पर अभी नई हीरे की खदान का पता चला है, ठीक है। वो तो मैं अभी खाली जनरल इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ, हम पन्ना बगल में है। खैर, अभी दो ज़िले कौन कौन से याद रखने हैं, टीकमगढ़ और छतरपुर। किसके नीचे? निवाड़ी के नीचे टीकमगढ़ और इधर छतरपुर, ठीक है। और आज की जो हमारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन देखिए, ये हमारी कौन सी साइड है, वेस्ट, और ये कौन सी है, ईस्ट, ये कौन सी है, नॉर्थ, और ये कौन सी है, साउथ। ये हमारा जो वेस्ट टू ईस्ट है, ये थोड़ा आपको ज़्यादा चौड़ा दिख रहा होगा लंबाई की अपेक्षा, ऊपर नॉर्थ से साउथ की अपेक्षा वेस्ट टू ईस्ट ज़्यादा मध्य प्रदेश बड़ा दिख रहा है। तो मध्य प्रदेश की जो लंबाई है north to south, north to south 605 kilometre है, ठीक है, 605 किलोमीटर। वेस्ट टू ईस्ट या ईस्ट टू ईस्ट ये हम अगली वीडियो में बताएंगे। एक ही याद करिए जिससे हमें चीज़ें याद होती रहेंगी और कन्फ्यूजन भी नहीं होगा। 605 किलोमीटर। अब हम बात करते हैं विंध्याचल पर्वत की, ठीक है, आइए शुरू करते हैं। मध्य प्रदेश का मैप आपको कुछ इस तरीके से याद है, बना रहने दीजिए, बस समझने के लिए मेरी एक छोटी सी बात मान लीजिए कि ये मध्य प्रदेश का मैप है। लगभग यहाँ पर इस तरह से विंध्याचल फैला हुआ है, ठीक है, इस तरह से। इधर ये यहाँ पे गुजरात है, नीचे यहाँ पे गुजरात है, और यहाँ ऊपर राजस्थान। राजस्थान में आपको पता होगा एक अरावली पर्वत श्रृंखला है, ऐसी अरावली पर्वत श्रृंखला है। और यहाँ पर ये अपना उत्तर प्रदेश है, है ना, समझ रहे हैं। यहाँ छत्तीसगढ़ है और यहाँ बिहार और झारखंड है, ठीक है, आपको मैं बता रहा हूँ।
अब मुझे जो बतानी है चीज़ें वो मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ। जैसे मानिए ये हमारी जो विंध्याचल है, विंध्याचल, इसको हम तीन पार्ट में पढ़ते हैं। चलो इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जो विंध्याचल है वो कहाँ से शुरू होती है। जो अरावली पर्वत श्रृंखला है राजस्थान में, उसके थोड़े पहले, मतलब इधर ही शुरू हो जाती है और यहाँ बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश तक चली जाती है। ठीक है, इतना आपको पता चल गया। ये मध्य प्रदेश में नहीं है, ये बहुत बड़े क्षेत्र में फैली है, लेकिन बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा भाग इसका मध्य प्रदेश में ही है। ठीक है, इसको हम तीन भागों में बांटते हैं। तीन भाग बांट दिए। ये जो पहला भाग है, ये ठीक है, ये ये जो पहला भाग है इसको हम बोलते हैं विंध्याचल, मुख्य विंध्याचल मान लीजिए। बीच का जो भाग है उसे बोलते हैं भांडेर। ग्वालियर में एक भांडेर नाम की जगह है, आपको पता होगा, भांडेर। ठीक है, भांडेर। तीसरा भाग है, इसे बोलते हैं कैमूर, कैमूर। ठीक है, ये तीन भाग हो गए विंध्याचल के। अगर हम बात करें सतपुड़ा की, ये देखिए अभी हम इधर चलते हैं, ऐसे छोटा सा समझने के लिए हमें होना चाहिए, है ना। आई थिंक ये भी ठीक है। अभी हमने देखा ये विंध्याचल थी और इसके नीचे ठीक, इसके नीचे ही ठीक सतपुड़ा है। ये हमारी सतपुड़ा है। सतपुड़ा भी देखिए यहाँ पर, ये मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश में यहाँ से ये गुजरात में भी थोड़ा बहुत हिस्सा है। गुजरात में राजपीपला, राजपीपला नाम से जानी जाती है। अब इसको भी हम तीन भागों में बांट देते हैं, जैसा कि आप लोगों ने पढ़ा होगा अभी जो मध्य प्रदेश का विभाजन था उसमें भी हमने तीन भागों में बांटा था भौतिक विभाजन में सतपुड़ा को। तो इसके भी हम तीन हिस्से कर देते। ऊपर के तीन हिस्से याद आ गए, अभी मैं रिवाइज कराऊंगा। देखिए पहला था विंध्याचल, दूसरा क्या था भांडेर, तीसरा क्या था कैमूर। ठीक है, अब इसको समझिए, ये गुजरात से मध्य प्रदेश, थोड़ा छत्तीसगढ़ में मान सकते हैं थोड़ा बहुत। ठीक है, इसका पहला हिस्सा है, ऐसे बोलते हैं राजपीपला, दूसरा है महादेव हिल्स, और तीसरा हिस्सा है कौन सा, मैकाल पर्वत श्रृंखला। ठीक है, अब एक और इन्फॉर्मेशन आपको इसमें बता दूं, ये विंध्याचल और पर्वत तो हो गए और सतपुड़ा। अब जब हम ज़िले स्टार्ट करेंगे और जो ज़िले के साथ साथ और भी कई चीज़ें हम एक साथ शुरू करेंगे, उसमें आपको चीज़ें और क्लियर होंगी और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इनके बारे में पता चलेंगी। खैर यहाँ बात एक और बता दूँ, आपने नर्मदा नदी बहुत सुनी होगी, नर्मदा नदी, है ना? नर्मदा नदी बहुत सुनी होगी। ये देखिए, ये जो हमारा विंध्याचल है और सतपुड़ा है, यहाँ अनूपपुर है कहीं, अनूपपुर अनूपपुर से होती हुई ये सतपुड़ा और अमरकंटक, एक्सक्यूज़ मी, सतपुड़ा और अमरकंटक, इसके बीच, सॉरी, सतपुड़ा और विंध्याचल, अमरकंटक से निकलकर सतपुड़ा और विंध्याचल के बीच से गुजरती हुई जाती है और ये हमारा जो बीच में बन के जाती है, इसे हम बोलते हैं रिफ्ट वैली। रिफ्ट वैली मैं आपको समझा देता हूँ अभी। रिफ्ट वैली से होकर गुजरती है। रिफ्ट वैली क्या होती है, मान लीजिए एक ये भूमि है, भूमि का हिस्सा है, यानी कि ये मध्य प्रदेश का इतना बड़ा हिस्सा मैं मान रहा हूँ, समझ में आ रहा है। अभी क्या हुआ, भूकंप आया, भूकंप आया और ये ऐसा हो गया, समझ गए, बीच का हिस्सा धंस गया और बगल के हिस्से रह गए ऊपर। एक तरफ बन गया सतपुड़ा, दूसरी तरफ बन गया क्या, विंध्याचल, समझ गए। अब आपको समझ में आ गया। और बीच में कौन सी नदी बह रही है, नर्मदा नदी। ये नर्मदा नदी आ रही है, ये सतपुड़ा है, ये विंध्याचल है, बीच में कौन सी, नर्मदा नदी। इसे बोलते हैं रिफ्ट वैली, ठीक है। आपको ये समझ में आ गया होगा। ये नर्मदा नदी गुजरात में जाती है, गुजरात से सीधे फिर खंबात की खाड़ी में गिर जाती है, ठीक है, यानी कि अरब सागर में, अरब सागर में मिल जाता है इसका पानी, ठीक है। और ये आपको विंध्याचल और सतपुड़ा समझ में आ गए होंगे। अब हम क्या करने वाले हैं, एक एक ज़िले की पार्टिकुलर उसके इंडिविजुअल जानकारी निकालेंगे, उसके बारे में सब कुछ जानेंगे धीरे धीरे करके। और उसके साथ साथ जो मध्य प्रदेश की विशिष्ट जानकारियाँ, मध्य प्रदेश के प्रमुख खेल, जनजातियाँ, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो भी अब शुरू करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू. ज़िले याद रखना, टीकमगढ़ और छतरपुर।